नमस्कार, it's chhattisgarh YouTube channel के और एक नई वीडियो पे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। जी हाँ, Cm Bhupesh Baghel ने अपनी अनुपूरक बजट जो कि 3807 करोड़ रुपए की अनुपूरक बजट पेश कर दी है। विधानसभा मानसून सत्र अगस्त 2020 के अंतर्गत विधानसभा की बहस के दूसरे दिन Cm Bhupesh Baghel ने अनुपूरक बजट जो कि 3807 करोड़ रुपए की है उन्होंने पेश कर दी है। इस वीडियो पर हम आपको बताएंगे कि 3807 करोड़ रुपए का जो बजट पेश की गई है, जो आवंटन की गई है, वो किस कार्य के लिए किसको और कितना रुपये जारी किया गया है, आवंटन किया गया है, सारे विवरण इस वीडियो पे पूरे डिटेल के साथ मैं आप लोगों को बताऊंगा। दोस्तों अगर आप छत्तीसगढ़ के हैं तो डेफिनेटली इस वीडियो को पूरा देखिएगा, आप लोगों के लिए काफ़ी नॉलेजेबल हो सकता है। और आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने अभी तक हमारा इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर से दबा दीजिए। वीडियो पसंद आने पर लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा। आपके एक लाइक और एक शेयर से हमें मोटिव मिलता है आगे आप लोगों के लिए इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाने के लिए। जी हाँ दोस्तों, Cm Baghel ने विधानसभा में अपना अनुपूरक बजट पेश करते हुए जो कि 3807 करोड़ रुपया का जो बजट है वो पेश कर दी है और उसका आवंटन भी हो गया है दोस्तों। और मैं आपको बताना चाहूँगा अकेले कोरोना से लड़ने के लिए 510 करोड़ रुपया का आवंटन किया गया है। इसके अलावा राजीव गांधी किसान न्याय योजना के लिए 600 करोड़ रुपया आवंटित की गई है दोस्तों। ठीक है, किसानों के लिए जिनको मतलब अंतर राशि देना है, बोनस देना है, तो उनके लिए 600 करोड़ रुपए के आवंटन किए गई हैं, जो कि आने वाले साल में भी ये लागू रहेगी। उसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बताना चाहूँगा गोठान योजना यानी कि गोठान बनाने के लिए पूरक जो बजट है उसके अंतर्गत 180 करोड़ रुपए जारी किए गए हैं दोस्तों, आवंटित किए गए हैं। ठीक है, उसके बाद गोधन न्याय योजना के अंतर्गत गोबर खरीदने के लिए 20 लाख रुपए आवंटन किया गया है बजट के अंतर्गत। ठीक है दोस्तों, और उसके बाद ओला प्रभावित किसानों के लिए, जी हाँ एक बड़ी सौगात है ओला प्रभावित किसानों के लिए, क्योंकि इस बार की ओला में काफ़ी किसान के फसल जो है प्रभावित हुए थे, तो ओला प्रभावित किसानों के लिए बड़ी राशि है दो सौ संतानवे करोड़ पचास लाख रुपए का जो राशि है आवंटन की गई है बजट में। उसके अलावा बाढ़ बचाव के लिए इस बीच आप लोगों को मालूम होगा काफ़ी तेज़ बारिश हो रही है छत्तीसगढ़ में, तो बाढ़ वाला जगह है बहुत है, तो बाढ़ बचाव के लिए तीन करोड़ इक्यानवे लाख रुपए जारी किए हैं भूपेश बघेल की बजट में दोस्तों। उसके बाद राज्य आपदा मोचन नीति, जैसे कि आपदा विपदा होती है, आंधी तूफान होती है, बाढ़ होती है, तो उस स्थिति के लिए 228 करोड़ 60 लाख रुपए जारी किए गए हैं, आवंटन किए गए हैं अनुपूरक बजट के अंतर्गत। उसके बाद है भाई लोग आता है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। बहुत सारे भाई लोग कमेंट कर रहे थे प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो कि बीमा की राशि आवंटित शुरू हो गई है। फिलहाल जो बजट के अंतर्गत प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को भी 235 करोड़ 35 लाख रुपए का जो बजट है आवंटन किया गया है, क्योंकि छत्तीसगढ़ में इस बार बहुत सारे किसान भाइयों जो है फसल बीमा में पंजीयन कराए हैं, उसके मद्देनजर एक बड़ी राशि फसल बीमा योजना के अंतर्गत दो सौ पैंतीस करोड़ पैंतीस लाख रुपए का आवंटन की गई है। आगे बढ़ते हैं। जी हाँ, मध्यान्ह भोजन में चालीस करोड़ रुपये जारी किए गए हैं। जी हाँ, मध्यान्ह भोजन जो कि इस बार जो कोरोना के चलते हालांकि मध्यान्ह भोजन तो नहीं हो सका, लेकिन सूखा राशन दिया जा रहा है। और अभी जो है इस कार्यक्रम के अंतर्गत चालीस करोड़ रुपए गवर्नमेंट ने जारी किए हैं बजट के अंतर्गत है। उसके बाद दूसरी बड़ी खबर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, मितानिन कल्याण योजना। जी हाँ, छत्तीसगढ़ के मितानिन जो कि मानदेय भी उनको ढंग से नहीं मिलता है, ठीक है, जितना काम करते हैं उतने ही उनको पैसे मिलता है, तो उसके लिए भी मद्देनज़र गवर्नमेंट ने यह बजट में जारी किए हैं। मितानिन कल्याण योजना के अंतर्गत पच्चीस करोड़ रुपए जारी किए गए हैं, जो कि मितानिनों को उनके कार्यों के हिसाब से दिया जाएगा। और उसके बाद दोस्तों कॉलेज भवन निर्माण। जी हाँ, छत्तीसगढ़ में ऐसे बहुत सारे कॉलेज हैं, संस्था हैं जहाँ पर भवन नहीं है, तो उनके लिए बीस लाख रुपए बजट में शामिल किया गया है, बजट में पेश की गई है ऐसे कॉलेजों के लिए भवन निर्माण के लिए बीस लाख रुपए। उसके बाद प्राइवेट विद्यालयों, जो कि बहुत सारे प्राइवेट विद्यालय हैं छत्तीसगढ़ में, स्कूलें हैं प्राइवेट है, उनको अनुदान के लिए गवर्नमेंट ने तेरह लाख छब्बीस हज़ार रुपये जारी किए हैं बजट के अंतर्गत। दोस्तों ये जो सारे बजट है तीन हज़ार आठ सौ सात करोड़ की बजट है। Cm Bhupesh Baghel ने जो कि अपनी अनुपूरक बजट पेश की है। अभी और भी लंबा लिस्ट है, मुझे आप लोगों को दिखाना है, तो वीडियो को पूरा देखते रहिए, बने रहिएगा। अगर आप छत्तीसगढ़ के तो डेफिनेटली ये वीडियो पूरा देखिए, क्योंकि आप लोगों के लिए काफ़ी नॉलेजेबल है। तो आप लोगों को भी पता चल जाएगा कि इस बार के बजट में किसको कितना दिया जा रहा है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत चार सौ करोड़ रुपये आवंटित किए गए हैं। जी हाँ, उसके बाद मुख्यमंत्री सुगम सड़क योजना में दस लाख रुपये आवंटित किए गए हैं। उसके बाद जल जीवन मिशन के तहत चार सौ पचास करोड़ रुपए जारी किए गए हैं, आवंटित किए गए हैं। जल जीवन मिशन जिसके अंतर्गत सिंचाई कार्य और छत्तीसगढ़ के हर गांव में शुद्ध पेयजल पहुंचाने का कार्य कर रही है। इस कार्यक्रम के अंतर्गत जल जीवन में दोस्तों जो है चार सौ पचास करोड़ रुपये आवंटित किए गए हैं। उसके बाद समारोह में अनुदान के लिए पाँच लाख रुपये का आवंटित किया गया है। उसके बाद राष्ट्रीय बांस मिशन के अंतर्गत तीन करोड़ तैंतीस लाख रुपये आवंटित किया गया है। बांस उगाने के लिए जो कार्यक्रम चलाते हैं, ठीक है, वनांचल में, तो आप लोगों को मालूम होगा, कार्यक्रम के अंतर्गत तीन करोड़ तैंतीस लाख रुपये जो है आवंटित किए गए हैं। उसके बाद कैंसर संस्था, यानी कि जो बहुत सारी संस्था हैं जहां जो कि कैंसर के ऊपर रिसर्च करते हैं, कैंसर के ऊपर काम करते हैं, तो उनके लिए पाँच करोड़ रुपये आवंटित किए गए हैं। उसके बाद दोस्तों दंत फिजियोथेरेपी कॉलेज जो कि है उनके लिए सड़सठ करोड़ चौबीस लाख रुपये आवंटित की गई हैं। दांत के ऊपर जो कार्य करते हैं, रिसर्च करते हैं कॉलेज में, तो उनके लिए सड़सठ करोड़ चौबीस लाख रुपये। उसके बाद है चिकित्सा कॉलेज यानी कि मेडिकल कॉलेज, मेडिकल संबंधी कॉलेज अस्पताल में चालीस करोड़ छिहत्तर लाख रुपए आवंटित किए गए हैं बजट के अंतर्गत। उसके बाद आती है विशेष स्वास्थ्य सहायता योजना के अंतर्गत बीस करोड़ रुपए जारी किए गए हैं स्वास्थ्य सहायता योजना के अंतर्गत। उसके बाद आयुर्वेद प्रशासन सुदृढ़ीकरण के लिए इक्कीस लाख रुपए जारी किए गए हैं दोस्तों बजट में। उसके बाद उप स्वास्थ्य केंद्र के लिए पाँच लाख अड़सठ हज़ार रुपये जो है आवंटित किए गए हैं। उप स्वास्थ्य केंद्र जो कि हर ब्लॉक में होता है, आप लोगों को मालूम होगा, तो उनके लिए पाँच लाख अड़सठ हज़ार बजट के अंतर्गत पेश किए गए हैं। उसके बाद बांस पुनर्वास एवं सुधार परियोजना फेज टू के लिए दस करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। जैसे कि बांस बनाना, बांस उगाना, बांस पे मतलब जो कुटीर उद्योग करते हैं उसी तरह से मतलब उनके लिए दस करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। मैंने फेस वन का मैंने आपको बता चुका है, फेस टू है ये। उसके बाद जिला स्थापना के लिए पंद्रह लाख रुपए जारी किए गए हैं बजट में, ठीक है। उसके बाद विधानसभा सत्र के लिए बीस लाख रुपए जारी किए गए हैं। दोस्तों इस तरह से छत्तीसगढ़ Cm Bhupesh Baghel ने विधानसभा मानसून सत्र 2020 में अपना अनुपूरक बजट जो कि 3807 करोड़ रुपए की उसको पेश की, जिस पर मैंने आप लोग को बताया कि बजट में कहाँ कितना और किसको कितना, किन योजना में कितना खर्चा किए गए हैं, आवंटित किए जा रही हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों जो वीडियो है आप लोगों को अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कीजिएगा, और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दीजिए, और हमें सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो पे, नमस्कार।